Hey guys, welcome back to Binge Cravings. और आज हम बहुत ही इनोवेटिव सी रेसिपी बनाने जा रहे हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं pasta, लेकिन इसको हम तैयार करेंगे लौकी के साथ। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, साथ ही जिन लोगों को ग्लूटेन इंटॉलरेंस की प्रॉब्लम है वो लोग भी इस pasta को बहुत ही आसानी से खा सकते हैं, क्योंकि इसे बनाने में हमने बिल्कुल भी ग्लूटेन का यूज़ नहीं किया है। तो आइए फिर बिना किसी देर के स्टार्ट करते हैं अपनी आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी से पहले चैनल को ज़रूर subscribe कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मिलती रहें लेटेस्ट अपडेट्स। अब क्योंकि हम बना रहे हैं लौकी का pasta, तो हमें चाहिए लौकी। लौकी हमें फ्रेश यूज़ करनी है और साथ ही लौकी को अच्छे से धोने के बाद में हम छील लेंगे। और ये हमारी लौकी छिलकर एकदम तैयार है। और अब बारी आती है इसके जूलियंस बनाने की। लौकी के जूलियंस बनाने के लिए मैं यहाँ पर जूलियन मेकर का यूज़ कर रही हूँ। ये जूलियन मेकर इजीली मार्केट में अवेलेबल है, इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। इस रेसिपी के लिए इस तरह का जूलियन मेकर मस्ट है, क्योंकि इसके बिना आप इस रेसिपी को नहीं बना सकते हैं। और इसके अलावा हमें चाहिए पानी। यहाँ पर हमें पानी एकदम ठंडा रखना है और आप देख सकते हैं कि मैंने आइस क्यूब्स भी इसके अंदर डाले हुए हैं। जैसे जैसे हम लौकी के जूलियंस बनाते जाएंगे उसे पानी के अंदर डालते जाएंगे। अगर आप लौकी के जो जूलियंस हैं उन्हें पानी में नहीं डालेंगे तो इसका कलर चेंज होने लगेगा, क्योंकि जब लौकी एयर के कांटेक्ट में आती है तो उसका कलर थोड़ा डार्क होने लगता है। इसलिए इस चीज़ को रोकने के लिए हमें इसको पानी में डालना बहुत ज़रूरी है। लौकी का जो थोड़ा हार्ड पोर्शन होता है उससे ही हमें जूलियंस तैयार करने हैं। जो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट एरिया होता है उससे हमें जूलियंस तैयार नहीं करने हैं और बाकी बचे हुए पोर्शन को हम सब्जी बनाने में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे जूलियंस बनकर तैयार हैं और इसी तरह से हमें इन्हें पूरी तरह से पानी में डिप रखना है। और जूलियंस बनाने के बाद में अब बारी आती है pasta सॉस बनाने की। pasta सॉस बनाने के लिए मैं यहाँ पर एक हैवी बॉटम पैन में ऐड कर रही हूँ एक टेबल स्पून बटर। इसको थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर देने के लिए मैंने यहाँ पर बटर को पहले पैन पर लगा दिया है और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ लगभग एक टेबल स्पून ऑलिव ऑयल। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें। गैस की फ्लेम को लो पर रखें और साथ ही इसके अंदर ऐड करें एक टेबल स्पून गार्लिक। गार्लिक की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब नॉर्मल सॉस बनाने के लिए हम इसके अंदर मैदा यूज़ करते हैं, लेकिन हम यहाँ पर ऐड करने वाले हैं बादाम का पाउडर। नॉर्मल बादाम को हमें मिक्सी में पीस लेना है और इससे हमारा आलमंड फ्लावर बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं लगभग चार table spoon almond flour add कर रही हूँ। अच्छे से स्टर करें और अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ वन फोर्थ कप बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को हम लगभग थर्टी सेकेंड्स के लिए सौते करेंगे और सौते करने के बाद में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दूध। दूध की क्वांटिटी है थ्री हंड्रेड एम एल।
अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स करें, क्योंकि हमने मैदा की जगह पर आलमंड फ्लावर का यूज़ किया है, इसलिए इसे थिक होने में थोड़ा वक्त लगेगा। तो सारी चीज़ों को हम लगभग पाँच मिनट तक ऐसे ही पकने देंगे। दूध भी हमें थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड करना है, तो यहाँ पर जितना भी बचा हुआ दूध था मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। और इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग अब नमक ऐड करें। साथ ही इसमें अपने टेस्ट के according black pepper powder add करें। अच्छे से मिक्स करें। आप इसके अंदर अपनी पसंद की कोई भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। हालांकि वेजिटेबल को क्रंची रखने के लिए इसे थोड़ा पकने के बाद में ही इसके अंदर ऐड करें। जैसे मैं यहाँ पर बारीक कटी हुई गाजर ऐड कर रही हूँ। आप अगर इसके अंदर शिमला मिर्च ऐड कर रहे हैं तो उसको बिल्कुल बाद में ऐड करें ताकि उसका कलर ख़राब ना हो। साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून ऑरिगेनो सीजनिंग। आप इसके अंदर red yellow bell pepper add कर सकते हैं, ब्रोकली ऐड कर सकते हैं, स्वीट कॉर्न ऐड कर सकते हैं, तो मतलब अपने पसंद की कोई भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। और अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ चीज़ स्लाइसेस। यहाँ पर मैंने चीज़ स्लाइसेस यूज़ किए हैं। आप प्रोसेस्ड चीज़ क्यूब्स को भी इसके अंदर ग्रेट कर सकते हैं या फिर मोज़रेला चीज़ को भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। चीज़ डालने के बाद में ये सॉस और भी ज़्यादा थिक हो जाएगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये सॉस अच्छी खासी थिक हो चुकी है। और अब मैं इसके अंदर ऐड करने वाली हूँ लौकी के जूलियंस। लौकी को हमें किसी भी हाल में कुक नहीं करना है। जिस तरह से हमने जूलियंस तैयार किए थे, बस सीधे हमें इसे स्ट्रेन करने के बाद में इसके अंदर ऐड कर देना है। स्ट्रेन करना इसलिए ज़रूरी है ताकि जितना भी एक्स्ट्रा पानी हो वो ड्रेन हो सके। तो यहाँ पर सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है और लगभग हम इसे एक मिनट तक इसी तरह से पकने देंगे। जैसे जैसे लौकी पकेगी इसमें से भी थोड़ा सा मॉइस्चर रिलीज़ होगा, जिसकी वजह से सॉस थोड़ी पतली हो जाएगी। तो थोड़ी देर हम इसे पकने देंगे ताकि ये सॉस वापस से थिक हो सके। बस लगभग एक मिनट हम इसे और पकाएंगे और हमारा pasta बनकर तैयार हो जाएगा। और ये लीजिए, हमारा लौकी का pasta बनकर एकदम तैयार है और आप देख सकते हो कि ये देखने में भी कितना बढ़िया लग रहा है। जो लोग बहुत ज़्यादा डाइट कॉन्शियस हैं उनके लिए भी ये रेसिपी बहुत ही बढ़िया है। तो लग रहा है ना ये देखने में एकदम टेम्पटिंग। तो आज की इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करना ना भूलें। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। Till then take care and keep watching Binge Cravings.